में क्या होता है, एल्काइल हैलाइड के दो मॉलिक्यूल की रिएक्शन लेनी करानी होती है ड्राई ईथर की प्रेजेंस में। <clears throat> टू सोडियम एटम्स हैं। एल्काइल हैलाइड या हेलो एल्केन्स जब भी, भी मेटल से रिएक्शन करता है जनरली नाइन सभी रिएक्शंस में ड्राई ईथर की प्रेजेंस में होता है। तो N A X, X halogen हो सकता है, N A C L, N A C L या two N A X generally बाहर, और क्या बन जाएगा आपका आर आर। तो क्या बनता हुआ दिखाई दे रहा है आपको, एल्केन बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। आर आर भी एल्केन होते हैं, जैसे आर सी एच थ्री होता और ये भी सी एच थ्री होता तो C H three C H three ethane हो जाता है। ये सी टू एच फाइव होता, ये सी टू एच फाइव होता तो ब्यूटेन बन जाता। दो कार्बन और दो कार्बन, चार कार्बन वाला सिंगल बॉन्ड वाला ब्यूटेन हो जाता है। ये सी थ्री एच सेवन, ये सी थ्री एच सेवन हेक्सेन बन जाता है। एक बात का ध्यान रखोगे, ये दोनों आर सेम होने चाहिए, मतलब आर और आर डैश अलग-अलग नहीं होने चाहिए। कहने का मतलब ये है कि अगर ये सी एच थ्री ले रहे हो तो आप ये सी टू एच फाइव नहीं ले सकते, सी एच थ्री।